Welcome to our YouTube channel. Dear viewers, आज की इस वीडियो में हम क्लास टेंथ GEOGRAPHY का चैप्टर वन जो है RESOURCES AND DEVELOPMENT, इसी चैप्टर के क्वेश्चंस को, TEXTUAL QUESTIONS को डिस्कस करेंगे। एक अलग से वीडियो अपलोड की जाएगी जिसमें हम इसके एडिशनल क्वेश्चंस को भी डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बताते चलें कि अगर आपने अभी तक हमारी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में प्रेस कीजिए बेल आइकन ताकि आप आने वाली वीडियोस को मिस ना करें। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे पास पहले कुछ TEXTUAL QUESTIONS हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। इसमें पार्ट वन जो है हमारे पास, which of the following type of resources is iron ore, यानी आयरन ओर किस टाइप का रिसोर्सेज है? भाई आयरन ओर रिन्यूएबल है? नहीं, नहीं है, आयरन ओर रिन्यूएबल नहीं है। बायोटिक है क्या? आयरन ओर लिविंग है? नहीं, रिन्यूएबल भी नहीं है। फ्लो है क्या? ये बहता है? नहीं, बहता भी नहीं है। इसलिए आयरन ओर जो है इट इज़ नॉन रिन्यूएबल। तो सही ऑप्शन जो है क्वेश्चन पार्ट वन का ये है नॉन रिन्यूएबल। आयरन ओर जो है इट इज़ नॉन रिन्यूएबल, ठीक है, ये नॉन रिन्यूएबल है, ये रिन्यू नहीं हो सकता। तो यहाँ पे आप कंफ्यूज नहीं होने चाहिए कि नॉन रिन्यूएबल क्या नॉन रिसाइकलेबल होता है। भाई आयरन को हम रिसाइकल तो कर सकते हैं लेकिन ये रिन्यू नहीं होता है। अगर आपने आयरन को कंज्यूम किया और आयरन नेचुरली नहीं बनेगा, ठीक है, इसलिए ये नॉन रिन्यूएबल है। तो क्वेश्चन सेकंड जो है हमारे पास, under which of the following types of resources tidal energy can not be put. अब टाइडल एनर्जी को इनमें से किस टाइप में नहीं रख सकते? देखो टाइडल एनर्जी जो सीज होते हैं उनमें टाइडल्स आती हैं, ओशंस में टाइडल्स आती हैं, उन ओशंस की टाइडल्स से आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी बना सकते हो। अब ये टाइडल एनर्जी जो है, टाइडल एनर्जी, ठीक है, सी टाइडल्स जो होती हैं, ये टाइडल एनर्जी इन कैटेगरीज में से किस कैटेगरी में नहीं रख सकते? क्या टाइडल एनर्जी रिप्लेनिशेबल है? क्या यानी टाइडल एनर्जी रिप्लेनिशेबल है, इसलिए इसमें इसको रख सकते हैं, ठीक है, टाइडल एनर्जी रिप्लेनिशेबल है, ये नई नई खुद ब खुद बनती जाती है, ठीक है। क्या टाइडल एनर्जी एबायोटिक है? भाई टाइडल एनर्जी एबायोटिक ही है, ठीक है, तो एबायोटिक में भी इसको रख सकते हैं। क्या टाइडल एनर्जी नॉन रिसाइकलेबल है? यानी क्या टाइडल एनर्जी को हम रिसाइकल नहीं कर सकते? हाँ, नहीं कर सकते। अगर टाइडल एनर्जी को आपने कन्वर्ट किया इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी, आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी को टाइडल एनर्जी में कन्वर्ट नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पे पता चलता है हमें कि टाइडल एनर्जी जो है इट इज़ नॉन रिसाइकलेबल। एक तो ये नॉन रिसाइकलेबल भी है, रिप्लेनिशेबल भी है और एबायोटिक भी है। अब क्या नहीं है टाइडल एनर्जी, क्या नहीं है? ये ह्यूमन मेड नहीं है। तो इसका सही आंसर जो है वो है part B, that is human made. Tidal energy human made नहीं है। हमें यही बोलना है कि टाइडल एनर्जी क्या नहीं है, टाइडल एनर्जी ह्यूमन मेड नहीं है बल्कि नेचुरल है।
तो इसके बाद पार्ट थ्री जो है which one of the following is the main cause of land degradation in Punjab. Punjab में लैंड डिग्रेडेशन क्यों होती है, मेन काज क्या है? क्या इंटेंसिव कल्टीवेशन है, डिफॉरेस्टेशन है, ओवर ग्रेजिंग है या ओवर इरिगेशन है? तो पंजाब में मेन काज जो है लैंड डिग्रेडेशन का, it is over irrigation, यानी इरिगेशन ज़्यादा होती है वहाँ पे, जिससे सॉइल में या लैंड में सैलिनिटी इंक्रीज हो जाती है। पार्ट फोर जो है हमारा, in which of the following states is terrace cultivation practised. Terrace cultivation कहाँ होती है भाई? आपको पता है टेरेस कल्टीवेशन वहाँ पे होती है जहाँ स्लोपी लैंड होती है। अब पंजाब भी प्लेन एरिया आता है, उत्तर प्रदेश भी प्लेन एरिया आता है, हरियाणा भी प्लेन एरिया आता है, उत्तराखंड जो है ये हिली एरिया आता है, यहाँ स्लोपी लैंड है, इसलिए उत्तराखंड में टेरेस कल्टीवेशन होती है। इसका सही आंसर उत्तराखंड है। तो इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारे पास, which of the following states, इनमें से ये क्वेश्चन जो है असल में, in which of the following states is black, black soils are found, ठीक है, यानी किस स्टेट में, यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन यहाँ पे इस तरह है, in which of the following states is black soils are found. Black soils किन में फाउंड होती हैं, यानी यहाँ पे कुछ स्टेट्स का नाम है, इनमें से कहाँ पे ब्लैक सॉइल्स होती है? क्या जम्मू कश्मीर में होती है? नहीं। राजस्थान में होती है? नहीं। झारखंड में होती है? नहीं, बल्कि महाराष्ट्र में ब्लैक सॉइल्स फाउंड की जाती हैं, ठीक है, यानी महाराष्ट्र में ब्लैक सॉइल्स हैं। इसका सही आंसर जो है it is Maharashtra. <clears throat> अब क्वेश्चन नंबर टू है, यहाँ पे question number two, answer the following question in about thirty words. Thirty words में एटलीस्ट आपको आंसर देना है। क्वेश्चन पहला जो है इसमें, name three states having black soil and the crop which is mainly grown in it. तीन स्टेट्स का नाम बोल रहा है जहाँ पे ब्लैक सॉइल होती है और इस ब्लैक सॉइल में कौन सा क्रॉप कल्टीवेट किया जाता है, ठीक है, ग्रो किया जाता है। आंसर है the three states having black soils are, कौन कौन सी स्टेट है? महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश। ये वो तीन स्टेट्स हैं जहाँ ब्लैक सॉइल्स हैं। और वहाँ कौन सा क्रॉप कल्टीवेट किया जाता है? The crop grown here is cotton, cotton crop वहाँ पे ग्रो किया जाता है। Next, which type of soil is found in the river deltas of eastern coast? Give three main features of this type of soil. Eastern coast जो है, डेल्टास जो ईस्टर्न कोस्ट में आते हैं, वहाँ पे कौन सी टाइप ऑफ सॉइल है और इस टाइप ऑफ सॉइल के आपको तीन फीचर बोलने हैं। इसका आंसर है the type of soil found in river deltas is alluvial, यानी ईस्टर्न रिवर डेल्टास जो होते हैं वहाँ पे कौन सी सॉइल है? एल्यूवियल सॉइल है, ठीक है। रिवर्स जहाँ पे होते हैं वो अपने साथ एल्यूवियम लाते हैं, सिल्ट लाते हैं और वहाँ पे एल्यूवियल सॉइल होती है। The three main features of this soil are, कौन से तीन मेन फीचर है इस सॉइल के? नंबर वन, वेरी फर्टाइल, यानी यहाँ की जो सॉइल है it is very fertile and therefore good for cultivation of crops. ये वेरी फर्टाइल है, बहुत फर्टाइल है और वहाँ क्रॉप्स ग्रो किए जाते हैं अच्छे से। दूसरा जो इसका फीचर है Consists of various proportions of sand, silt and clay. इसमें अच्छी खासी सैंड होती है, सिल्ट होती है, क्ले होती है। इसमें ये वेरियस प्रोपोर्शंस में होते हैं, यानी इसमें सैंड, सिल्ट और क्ले होता है। It has good quantity of potash, lime and phosphoric acid which is good for the growth of paddy and sugar cane. इसमें पोटैश होता है, लाइम और फास्फोरिक एसिड भी होता है। ये चीज़ें पैडी यानी राइस कल्टीवेशन के लिए बहुत अहम है। तो ये हमने देखा कि ईस्टर्न कोस्टल प्लेन्स जो हैं उनमें आपको एलुवियल सॉइल मिलेगी और वहाँ पे उस सॉइल के तीन फीचर्स भी आपने देखे। तीसरा पार्ट जो है, what types can be taken to control soil erosion in hilly areas. Hilly areas में कौन से स्टेप आप उठा सकते हो ताकि आप कंट्रोल करो वहाँ पे सॉइल इरोजन। तो इसका आंसर है the main techniques that can be used to prevent soil erosion in hilly areas are given below. Number one, contour ploughing. ठीक है, आप कंटोर प्लाफिंग करोगे, ठीक। आ, दूसरा है टेरेस फार्मिंग। आप टेरेसेस में आप छोटे छोटे जो है पार्ट्स में इसको डिवाइड करोगे स्लोपी लैंड को। और एक और है स्ट्रिप फार्मिंग, ठीक है, strip cropping. Strips of grass are allowed to grow between the crops, this method is known as strip cropping. इसको स्ट्रिप क्रॉपिंग कहते हैं। तो अगर इन तीनों को अगर आप समझोगे, आपने पढ़ा होगा, अगर हम समझाएंगे, सबसे पहले कंटोर प्लाफिंग, अगर ऐसे अगर आपके पास कोई स्लोपी एरिया है, ऐसे स्लोपी एरिया है, ठीक है, कंटोर प्लाफिंग में क्या होता है, आप प्लाफिंग करोगे that is parallel to contours, ऐसे प्लाफिंग करोगे, ठीक है। इससे क्या होगा, अगर अपर साइड से अगर बारिश होती है तो वाटर का स्लो जो है, वाटर का फ्लो स्लो हो जाएगा, पानी आहिस्ता आहिस्ता नीचे आएगा, जिससे सॉइल इरोजन रुकेगा। अगर आपने जो है वर्टिकल ऐसे प्लाफिंग की, ठीक है, अगर आपने वर्टिकल प्लाफिंग की तो पानी का बहाव तेज़ हो जाएगा, खड़ा तेज़ हो जाएगा और जो है सॉइल इरोड हो जाएगी। आपको क्या करना है, आपको वर्टिकल प्लाफिंग नहीं करनी है, खड़ा प्लाफिंग नहीं करनी है, बल्कि ऐसे आपको पैरेलल जो है प्लाफिंग करनी है, पैरेलल टू the contours, ऐसे हॉरिजॉन्टल प्लाफिंग करनी है, जिससे आप बचा सकते हो सॉइल इरोजन को। एक तो ये है। दूसरा आप क्या करोगे, आप टेरेस फार्मिंग करोगे। फिर से अगर आपके पास एक स्लोपी ऐसे रीजन है, यहाँ पे आप क्या करोगे, इसको छोटे छोटे चमनों में, छोटे छोटे पार्ट्स में आप डिवाइड करोगे इस सॉइल, इस सॉइल को या इस पार्ट ऑफ लैंड को। इससे क्या होगा, जब टेरेसेस बनेंगे, स्टेप्स टाइप बनेंगे, इससे भी सॉइल इरोजन जो है रुकेगा, पानी नीचे इसका बहाव जो है, इसका फ्लो जो है वो स्लो हो जाएगा, इससे भी जो है सॉइल इरोड नहीं होगी। और तीसरा होता है टेरेस फार्मिंग। आप बीच में स्ट्रिप्स ऐसे रहने दोगे, अगर आपके पास फिर से एक पीस ऑफ लैंड है, स्लोपी पीस ऑफ लैंड है, आपने इसमें क्रॉप्स बहुत सारे जो है क्रॉप्स ग्रो किए हैं और बीच में से आप स्ट्रिप्स ऑफ ग्रास ऐसे रहने दोगे, वो स्ट्रिप्स ऑफ ग्रास होल्ड करेंगे सॉइल को, जिससे ये सॉइल इरोड नहीं होगी।
एक और क्वेश्चन है हमारे पास, what are the biotic and abiotic resources, give some examples. तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। बायोटिक रिसोर्सेज वो होते हैं जो लिविंग है। Biotic resources are that, biotic resources, these are the resources that are obtained from biosphere, जो बायोस्फीयर से हासिल किए जाते हैं। These resources have life, इन इनमें जान होती है। Examples are plants, animals, fish, human beings, livestock etcetera, ये बायोटिक रिसोर्सेज में आते हैं। अब एबायोटिक रिसोर्सेज कौन होते हैं? जो नॉन लिविंग होते हैं। These resources are composed of non living things. Examples are water, minerals, metals, wind, solar energy etcetera. इनको हम क्या कहते हैं? एबायोटिक रिसोर्सेज कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारे पास, answer the following questions in about 120 words. ठीक है, ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, 120 वर्ड्स तक आपको इसका आंसर लिखना है। पहला क्वेश्चन जो है, explain the land use pattern in India and why has the land under forest not increased much since 1960 to 61। आपको लैंड यूज पैटर्न बोलना है इंडिया का, इंडिया में जो लैंड है किस किस पर्पज़ के लिए यूज़ होती है, प्लस आपको बोलना है कि फॉरेस्ट्स के अंडर लैंड कवर इंक्रीज क्यों नहीं हुआ है। तो इसका आंसर है the land, the use of land is determined by, use of land किन फोर्स, किन चीज़ों से डिटरमाइन होता है कि लैंड हम किस चीज़ में इस्तेमाल करेंगे। नंबर वन, फिजिकल फैक्टर्स भी डिटरमाइन करते हैं लैंड यूज़ पैटर्न को। Physical factors like topography, climate और सॉइल टाइप्स। ठीक है, टोपोग्राफी वहाँ जो रिलीफ फीचर्स हैं, लैंड फीचर्स हैं वो कैसे हैं, क्लाइमेट कैसा है, सॉइल टाइप कैसा है, उसी हिसाब से हम लैंड को यूज़ करते हैं। इसके अलावा दूसरा फैक्टर जो होता है human factor, such as population density, technological capability and culture and traditions etcetera. Culture, traditions, technological capability, population density, ये भी डिटरमाइन करती है कि लैंड को किस पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाएगा। अब अगर हम लैंड यूज़ पैटर्न थोड़ा सा इंडिया में देखेंगे कुछ points, total geography of geographical area of India is 3.28 million square kilometres. India का टोटल जियोग्राफिकल एरिया जो है it is 3.28 million square kilometres. ठीक है, India has a net sown area of 45.5% of total land. जितनी भी इंडिया के पास लैंड है उसका टोटल 45.5% पार्ट जो है वो नेट सोन एरिया में आता है, अंडर इरिगेशन, अंडर एग्रीकल्चर आता है। फॉरेस्ट कवर कितना है इंडिया का? 23.3%। Barren and unculturable waste land कितनी है? 5.5%। Area under non agricultural uses कितना है? 8.7%। और भी कुछ चीज़ें हैं जैसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके अंडर इंडिया की लैंड आती है, बट ये जो हमने यहाँ पे मेंशन किए हैं these are the major proportions जिनके अंडर लैंड है इंडिया में। ठीक है, तो इसके आगे अगर हम देखें the pattern of net sown area varies greatly from one state to another. Net sown area की अगर हम बात करें ये वेरी करती है एक स्टेट से दूसरे स्टेट में। It is over 80% of the total area in Punjab and Haryana. और पंजाब और हरियाणा की बात करें, जितनी भी लैंड पंजाब और हरियाणा के पास है उसका 80% जो है नेट सोन एरिया में आता है। और अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर और अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में ये टोटल एरिया से टोटल एरिया का सिर्फ 10% से भी कम है। ठीक है, मीन्स वहाँ बहुत कम लैंड एग्रीकल्चर के अंडर है, जबकि पंजाब हरियाणा में बहुत ज़्यादा लैंड अंडर एग्रीकल्चर है।
अब दूसरा पार्ट इस क्वेश्चन का, यानी फॉरेस्ट कवर क्यों इंक्रीज नहीं हुआ है? Forest area in the country is far lower than the desired 33 percent of geographical area यानी कितना होना चाहिए था forest cover 33 percent of total geographical area जो होना चाहिए था 33 परसेंट एरिया होना चाहिए था अंडर फॉरेस्ट्स जो नहीं है, बल्कि कितना है 23 ही है। अब क्यों इंक्रीज नहीं हुआ है? क्यों फॉरेस्ट कवर डिग्रेड हुआ है? Improper use of forest land has led to the land degradation and made conservation of forests difficult अब human activities like deforestation, overgrazing, mining, quarrying, etc. have contributed to the slow growth rate of forests. अब इन एक्टिविटीज़ की वजह से डिफॉरेस्टेशन हो रही है ओवरग्रेजिंग हो रही है माइनिंग हो रही है क्वारिंग हो रही है मिनरल्स को इन फॉरेस्ट से निकाला जाता है, जिसकी वजह से फॉरेस्ट कवर को क्लियर करना पड़ता है। इन वजूहात की वजह से क्या होता है फॉरेस्ट कवर इंडिया में इंक्रीज़ नहीं हुआ है। Thus under forest thus land under forest has increased by only about four percent since 1960 to 61 1960 61 से लेके आज तक 2011 का जो लेटेस्ट सेंसस हमारे पास था इस बुक में, उस टाइम पीरियड के दरमियान जो फॉरेस्ट कवर है ये इंक्रीज़ हुआ है बट जस्ट फोर परसेंट ठीक है? अब लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास how has technical and economical development led to more consumption of resources technical और इकोनॉमिक डेवलपमेंट की वजह से रिसोर्सेज को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम किया जा रहा है? इसका आंसर है the technical and economical development led to more consumption of resources in the following ways कैसे? Number one mass production mass production की गई because of technical and economic development क्या होगा, होता है? Due to technical and industrial advancement goods are produced in large quantities to meet the needs of growing population and markets. Markets की नीड्स को, यानी बाज़ार चलते हैं ट्रेड होता है, उन नीड्स को फुलफिल करने के लिए और लोगों की ग्रोइंग पॉपुलेशन की नीड्स को फुलफिल करने के लिए इन इंडस्ट्रीज़ में चीज़ों को मास क्वांटिटीज़ में प्रोड्यूस किया जाता है। हैवी नंबर्स में बहुत ज़्यादा तादाद में प्रोड्यूस किया जाता है। अब अगर गुड्स को प्रोड्यूस किया जाता है रॉ मटेरियल तो नेचुरल रिसोर्सेज निकलता है, अब नेचुरल रिसोर्स को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और दूसरा जो है इट इज़ मास कंजम्पशन अब क्या होता है economic betterment of people has resulted in the mass consumption of goods by people to fulfil their greed ठीक है, अब लोग जो है, इनकी इकोनॉमिक वेलबींग हो रही है, लोगों के पास पैसा आ रहा है, जिसकी वजह से लोग चीज़ें ज़्यादा कंज्यूम करते हैं। ठीक है एनर्जी ज़्यादा कंज्यूम करते हैं रिसोर्सेज ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, चीज़ें ज़्यादा ख़रीदते हैं और हद से भी ज़्यादा, जितनी इंसान को चीज़ें ज़रूरत है, इंसान के पास जितनी चीज़ें ज़रूरत हैं, इंसान की ज़रूरियात के अलावा बहुत ज़्यादा इंसान चीज़ों को कंज्यूम करता है, चीज़ों को ख़रीदता है रिसोर्सेज को यूटिलाइज़ करता है अपनी ग्रीड को फुलफ़िल करने के लिए। इसलिए गांधी हैज़ राइटली सेड गांधी ने क्या कहा था? There is enough for everybody's need and not for anybody's greed यानी वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में बहुत कुछ है कि सारी लोगों की नीड्स को फुलफ़िल किया जा सके, लेकिन ग्रीड, किसी एक इंसान की ग्रीड भी फुलफिल नहीं हो सकती अगर सारी दुनिया के रिसोर्सेज को हम उसके लिए रखें तो एक पर्सन की ग्रीड भी फुलफिल नहीं हो सकती। इसका मतलब है आपकी नीड्स तो फुलफिल हो सकती है लेकिन ग्रीड फुलफिल नहीं हो सकती। अगर इंसान ग्रीड को फुलफिल करने बैठे तो ये रिसोर्सेज कम पड़ जाएँगे, ठीक है। तो इंसान चूँकि अब ज़्यादा मटेरियलिस्टिक बन चुका है, ग्रीड को फुलफिल करने की कोशिश कर रहा है, जिससे रिसोर्सेज ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम हो रहे हैं। Higher levels of uh, technological development helped colonial powers to exploit the resources of colonies. अब जो कॉलोनियल गवर्नमेंट्स थी, कॉलोनियल पावर्स थी, लाइक ब्रिटिश का ब्रिटिश का कंट्रोल था इंडिया में, इससे क्या हुआ, उन ये जो कॉलोनियल पावर्स थे उनके पास टेक्नोलॉजी थी, वो यहाँ के रिसोर्सेज को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे तो थे। तो टेक्नोलॉजी की वजह से इस तरह भी रिसोर्सेज को ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया गया। एक और चीज़ जो है, exploitative nature of modern technology has resulted in the depletion of resources at the global level. यानी ये जो टेक्नोलॉजी है आजकल बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं, फैक्ट्रीज़ हैं, जिनमें चीज़ें लार्ज क्वांटिटीज़ में बनती हैं। अब इन इंडस्ट्रीज़ और फैक्ट्रीज़ का नेचर ही ऐसा है कि रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करती हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है, रिसोर्सेज पूरी वर्ल्ड में डिप्लीट हो रहे हैं। तो ये कुछ काजेज़ थे जो हम एसोसिएट करते हैं कि टेक्निकल एंड इकोनॉमिकल डेवलपमेंट की वजह से कैसे रिसोर्सेज दुनिया में ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम हो रहे हैं। तो इसके साथ ही हमारा वीडियो एंड होता है। इसमें हमने चैप्टर वन क्लास टेंथ की ज्योग्राफी का डिस्कस किया। तो एक दूसरा वीडियो अपलोड किया जाएगा जिसमें हम इसके एडिशनल क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। वो क्वेश्चन देखने के लिए आप हमारी सब चैनल के साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। थैंक्स.